इवरिवन मैं मालति हूं और मेरे चैनल में आपका स्वागत है । इस वीडियो मैं मैं बेशन की मिर्ची बनाने जा रही हूँ तो चल्या शु करते हैं यह हमने एक कट ऊरी बेशन लिया है हम इसको सेखेंगे पहले तो चलो शुरू करते हैं तो हम बेशन को सेखेंगे पहले पांच मिनट हम इसको सेखेंगे थोड़ा थोड़ा सेखेंगे ज्यादा नहीं सेखना है हमको हमारा बेशन सिग्या है अब इसको उतार लेंगे देखेंगे थोड़ा ब्राउन हो गया है अब निकाल लेंगे ज्यादा नहीं सेखना है अब हम इस पर प्लाए पेंद रखेंगे अगाँ अ यह मसाला लिया है बेशन के लिए तो यह एक चम्मच जीरा लिया है और थोड़े सी खड़ी धनिया ली आधी चम्मच है और एक खरी मिर्ची लिये थोड़ा सा मेथी पाउडर लिया है दो पिंच के करीब पाओ चम्मच और एक उन्च का अध्रक का तुकड़ा किसके लिए है मैंने ये लेसन ली दो कली अब हम इन सबको पीशेंगे सिर्फ धनिया नहीं पीशेंगे धनिया खड़ी डालेंगे बागी सबको हम पीशेंगे, मोटा मोटा कूट लेंगे, अब हम फ्राय करने के लिए एक मेडियम साइज का प्याज लेंगे, एक टमाटर लेंगे, और हरी धनिया, पांच बड़े चम्मज तेल डालें, क्योंकि बेशा नहीं इसमें ज्यादा लगे गते हैं, दो पिंच हींग डालेंगे, फिर खड़ा धना डालेंगे हम, खड़ा धना, स्वारी तिल्ली बूल गई थी में, एक चम्मज तिल्ली डालेंगे, फ्राय करने में, कड़ी पत्ता भी डालते हैं लेकिन कड़ी पत्ता मेरे पास नहीं है, थोड़ा सा मेथी का पाउडर डालेंगे, अब हम प्याज डालेंगे, प्याज को अच्छा सेखेंगे, ब्राउन मोने तब प्याज को सेखेंगे, अच्छा, प्याज ब्राउन हो गई है, अब हम इसमें सभी मसाले डालेंगे, प्याले हम दाने डालेंगे, दो चम्मच, मूमफली के दाने, यह मेरी ग्रेंड डाउटर लेके चली गई थी, दाने पूरे उधर उठाके, और अपना खुद का खाना बनाना शुरू कर दिया था, इसमें, दो चम्मच दाने डालूँगे, लूमफली दाने टच्चे आलेंगे, मसाले के साथ, हम सुखा मसाल डालेंगे, आदी चम्मच हल्दी डालेंगे, हमने एक खरी निर्च डाली है, तो हम थोड़ी से लाल मिर्च डालेंगे, आदी चम्मच, एक चम्माच सुखा धनिया पाउडर डालेंगे एक चम्माच थोड़ा साम ये एवरेश्ट का मसाला डालेंगे एवरेश्ट किछिन किंग मसाला डालेंगे थोड़ा सा आधी टीस्पून अब हमारा मसाला अच्छे से सिख चुका है थोड़ा ये दनिया डालेंगे करणा तनिया करैंगे लेख डालेंगे डालएंगे लेख ठाले 시청 मेला डालेंगे धूर्णन्या और डालेंगे तो और अधने ये अब मसाला सीख चुका फूरा अब तमाटर की जगे हैं कि अश्याद की खटाई भी डाल सकते हैं और दूसरी खटाई भी कुछ भी डाल सकते हैं लेकिन मैं टमाटर डालती हूं तमाटर से बेसन थोड़ा सा नरम हो जाता है उमको पानी नीडालना पड़ता है इसके अंदर हमारा बेसन थोड़ा नरम रहता है अब हम इस पच्छा सेक लेंगे मसाले को फिर इसके बाद हम बेसन डालेंगे इसमें खुलाई सिखने देंगे कि टमाटर का पानी उड़ जाए दस मिनट के लिए सेकेंगे टमाटर सिखने ता और फिर अपन बेसन डालेंगे कोड़ा नमक डालेंगे स्वादमु साथ हमारा तमाटर सिखके तयार होगे मसाला पूरा सिखके तयार होगे अब हम इसमें बेसन डालेंगे यह हमारा मिर्ची का मसाला तयार हो गया है हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर मिर्ची में डालेंगे मिर्ची हमने दोके रखी है काट के तयार करके अब हम यह मसाला उसके अंदर डालेंगे और फिर उसको फ्राइ करेंगे यह देखे हमारा बेसन थोड़ा गीला हो गया है नहीं तो बिलकुल एकदम सूखा सूखा बनता जब मिर्ची में भर देंगे वह सिखेगा तो एकदम सूखा हो जाएगा इसलिए हम इसमें टमाटर डालते हैं आप टमाटर की ग्रेवी बनाके भी डाल सकते हैं लेकिन ग्र सलेको मिर्ची में डालेंगे कि यह तो तोड़ा की है एब एक उसको चीरा लगाके तरहा यह थी यह चीर दियाए इसको यहां से यह आब इसमें नम्क रत तोड़ा थोड़ा इसा नमक चीट देंगे इसका पानी निथा जाए फिर पूदेशन में लपेट के और इसको हम तल लेंगे कि अब इसका पानी निकल जाएगा उसके बाद इसको बेशन में डाल के तल लेंगे बस यह हमने सभी मिर्ची काटके रखी है अब हम सभी मिर्ची भर देंगे यह सभी मिर्ची में हम बेशन भरेंगे स्वारी कि अस्वी मिर्ची के अंतर ये बेशन डालेंगे पूर भर्देंगे इसको इधरसे डालें इसे हम सभी मिर्चियों को भर लेंगे हमने एक चमज तेल डाला इसमें इसमें हमारी मिर्ची रखेंगे इसमें पूरी मिर्ची हम रख देंगे जो भी इसमें से निकले थे जो मैंने इधर से काटा था इसका मूमू काटा था मिर्ची का तो यह हम इसी में डाल देंगे साइड में तो सिख जाएगा और इसमें हम थोड़ा सा अलू डालेंगे काटके छिलके सही जो तेल में सिख जाएगा तो बहुत अच्छा लगेगा अज़े चुछ लगेगा तो यह विला है तो इसमें परावरण चिक बिजाएगा मैं बैंगन में फोड़ा अलू डालते हुं और इसमें बढलती मिर्ची में अब इसको शिकने रहेंगे आख दालेंगे ऊपर से कितना अशा नमक नालेंगे ज़रा रह वित. और बस इसको सिंखने देगे हम अ आ है कि एक यह बेसन की मिर्ची हमारी पक करतायार हो गई यह त एक Chili दिलाल लाल हो गई यह यह पूरी सखची है मेरे मिर्ची अच्छे से सज़्ीत करूं हो यह डेकि यह यह पैट dermatIANा जिल्म लुक लीम पर पर के यह और सिख गई वाली मिर्ची बनके तयार हो गई है अब अब गेस को बंद कर देंगे यह हमारी भरवा मिर्च तयार है टेश्टी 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 मसाले-दार बैसन की मिर्च तयार है बैसन बहुत बनाया हमने तो आप भी ट्राइए कीजिए इसे पकने में आदा गंटा लगता है आदा गंटा लगया मुझे इसो पकाने में यह बिलकुल लो फ्लेम पे पकाना पड़ता है नहीं तो जल जाती है देखे कितनी करकुरी कुरकुरी लाल-लाल सिखी है बैगन की समान बहुत कम आच में इसको सेखना पड़ता है धीरे-धी I hope कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा Thank you and bye